तो चलो इस वाले क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों। इस वाले क्वेश्चन में बेसिकली क्या कह रहा है कि फील्ड एंड पोटेंशियल, ध्यान देना, फील्ड और potential are the gravitational field and potential of a point. मतलब किसी पॉइंट पर अगर फील्ड और पोटेंशियल क्या होगा, उसमें से क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है। तो एक फार्मूला तुम पढ़े होगे, ठीक है ना, एक फार्मूला हम पढ़ाई किए होंगे। पहला जो फार्मूला हम पढ़े होंगे, ये जो फार्मूला है potential gradient minus d V over d x, ठीक है। तो अगर किसी पॉइंट पर मान लो केस फर्स्ट में कि अगर कहीं पर पोटेंशियल कांस्टेंट है, ठीक है, तो अगर पोटेंशियल कांस्टेंट है तो E is equal to minus d V over d x, और ये कांस्टेंट के है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो। तो हो सकता है constant not equal to zero हो, तो वेलोस ये इस पोटेंशियल कांस्टेंट हो तो उस पॉइंट पर जो फील्ड है वो जीरो हो सकती है। फॉर एग्जांपल, सबसे अच्छा एग्जांपल है सेल के अंदर, अगर एस्फेरिकल सेल है, ये सेल है एक एस्फेरिकल सेल है, तो इस सेल के अंदर अगर आप देखोगे, इस सेल के अंदर अगर आप पढ़ाई किए होगे तो बहुत बेहतर तरीके से इसको समझ सकते हो, और नहीं पढ़ाई किए हो तो मैं समझा देता हूँ। इस सेल के अंदर जो पोटेंशियल होता है उसकी वैल्यू कांस्टेंट होती है, और उस कांस्टेंट की वैल्यू सरफेस के इक्वल होती है जी एम ओवर आर, ठीक है ना, minus G M over R. तो ये रेडियस आर का स्फीयर है, लेकिन अंदर में जो है फील्ड, अंदर में जो फील्ड की वैल्यू होती है वो जीरो होती है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो इसका सही बन जाता है कि पोटेंशियल जीरो हो सकता है, नहीं, हाँ, अगर पोटेंशियल कांस्टेंट हो सकता है और उस कांस्टेंट की वैल्यू जीरो नहीं है तो फील्ड जीरो हो सकती है, मतलब सी ऑप्शन सही हो जाता है। अब अगर दूसरा, दूसरे साइड से इसको सोचोगे तो इस कांस्टेंट की वैल्यू जीरो भी तो हो सकती है अगर पोटेंशियल कहीं पे कांस्टेंट है स्पेस में, और मान लेते हैं उस कांस्टेंट की वैल्यू जीरो है, तो उस कांस्टेंट की वैल्यू जीरो है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो आ जाएगी, मतलब ए ऑप्शन भी सही हो जा रहा है, ठीक है ना। तो ये मतलब ए ऑप्शन भी सही है। चलो बात करते हैं, अगर पोटेंशियल जीरो हो तो क्या वहाँ पर फील्ड नॉन जीरो हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। देखो अगर कहीं पे थर्ड ऑप्शन अगर चेक करने की कोशिश करोगे, थर्ड ऑप्शन देखो क्या था कि अगर पोटेंशियल ही जीरो हो तो क्या फील्ड वहाँ पे नॉन जीरो होगी? तो पोटेंशियल जीरो का क्या मतलब होता है कि अगर पोटेंशियल जीरो हो तो फील्ड नॉन जीरो हो। चलो मान लेते हैं जनरली वैसे किसी पॉइंट का पोटेंशियल यहाँ बात हो रहा है बच्चों, जैसे मान लो ये एक स्फीयर है, तो इस स्फीयर का अगर पोटेंशियल तुम देखोगे, इस स्फीयर के सेंटर से अगर दूर जाओगे, इस स्फीयर के सेंटर से दूर जाओगे तो इन्फिनिटी पे जाके तुम देखोगे इसकी हाँ एट इन्फिनिटी पे जाके इसकी पोटेंशियल क्या होती है, ज़ीरो। ये जनरली ऐसा होता है, जनरली बाय डिफ़ॉल्ट ऐसा लिया जाता है, ठीक है। लेकिन अगर एक बंदा ने आया तो ये जो पॉइंट होती है वो रेफरेंस पॉइंट होती है, this is basically reference point. तो ये रेफरेंस, लेकिन ये रेफरेंस पॉइंट अगर मैं कहीं भी शिफ्ट कर दूँ, इस पॉइंट ए पर शिफ्ट कर दूँ, यहाँ पर मैं मान लेता हूँ पोटेंशियल लेट, लेट मान लो यहाँ पर पोटेंशियल क्या है भाई, ज़ीरो है, तो यहाँ पर पोटेंशियल तो ज़ीरो है, तो फील्ड तो ज़ीरो नहीं है ना भाई, इस सेल की वजह से तो फील्ड बनता है ना, इस सेल की वजह से यहाँ तो फील्ड बनेगा, तो अपना थर्ड ऑप्शन भी सही हो गया। तो थर्ड ऑप्शन भी सही है, रेफरेंस पॉइंट कहीं पे चेंज कर दो थोड़ा। डी ऑप्शन क्या है, potential is not equal to zero और फील्ड इज नॉट, ये भी सही है। फोर्थ ऑप्शन देखो, अगर मान लो potential as a function of, potential जो है फंक्शन ऑफ पोजीशन हो, मतलब हाँ potential as a function of position हो और potential is not equal to zero, तो जब उसका डेरिवेटिव लोगे, gradient d v over d x लोगे पोजीशन, तो ये भी तो नॉट इक्वल टू जीरो आएगा। और वैसे भी यार कहीं पर अगर जनरल में मान लो जैसे एक स्फीयर है, इस स्फीयर से आर डिस्टेंस पे जाओगे पोटेंशियल तो जीरो नहीं है ना, तो फील्ड भी तो जीरो नहीं है भाई। तो ये जो चीज़ है आप देख सकते हो कि इसमें सभी ऑप्शन सही बोल रहे हैं, मतलब all of these, all of these is correct, सारे यहाँ इसमें से करेक्ट है। तो इसमें से ये जो ऑप्शन है सारे इसमें से करेक्ट बन जा रहे हैं।